Hi friends, welcome back to my channel. आज हम लोग पढ़ेंगे biochemistry में सबसे पहले nutrition जो टॉपिक है, चैप्टर है, ठीक है। nutrition चैप्टर में BMR टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। BMR के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि BMR में क्या-क्या ऐसे टॉपिक हैं जो पूछे जाते हैं एग्ज़ाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग पढ़ेंगे Basal Metabolic Rate. उसमें सबसे पहले हम लोग जानेंगे definitions of BMR, while determining BMR, measurement of BMR, factors affecting BMR, normal range of BMR and significance of BMR. तो ये सब कुछ टॉपिक हैं जो आज के वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑन कर दें। और आज का जो भी लेक्चर होगा उसका मैं पीडीएफ लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, अगर आप नोट्स बनाते हैं तो वहाँ पे आपको हेल्प करेगा। Okay, let's start the topic. BMR. BMR stands for basal metabolic rate. तो BMR का फुल फॉर्म क्या होता है? Basal Metabolic Rate, ठीक है। Definition, it is defined as the minimum amount of energy required by the body to maintain life at complete physical और मेंटल रेस्ट। तो BMR को हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे? जब हमारे बॉडी में, ठीक है, minimum amount of energy required होगा, ठीक है, हमारे बॉडी को minimum amount of energy required होगा। क्यों होगा? क्योंकि लाइफ को मेंटेन करेगा वो, लाइफ को कंप्लीट फिजिकल और मेंटल रेस्ट के लिए। यानी कि हम अपने बॉडी को, हमारे बॉडी को बहुत ही कम अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड होगा। क्यों होगा? क्योंकि हम अपने बॉडी में जो है अपने लाइफ को कम्प्लीटली फिजिकल, फिजिकली और मेंटली रेस्ट के लिए, ठीक है। आइए अब हम लोग देखेंगे वाइल डिटरमाइनिंग BMR. जब हम लोग BMR को डिटरमाइन करते हैं तो कुछ चीज़ हैं जिनका हमको ख्याल रखना चाहिए। तो फर्स्ट है person should awake but had sound sleep. तो जो भी पर्सन है उन्हें अवेक होनी चाहिए, यानी कि वो जगे होने चाहिए बट साउंड स्लीप होनी चाहिए, यानी कि उनका जो, आ, स्लीपिंग का रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल होनी चाहिए अच्छी तरीके से। छः से आठ घंटे का वो स्लीप लिए हों, पर्सन एकदम मेंटली रेस्ट में हो, कोई प्रॉब्लम ना हो, तो वही कहने का मतलब है। सेकेंड है एट रेस्ट, यानी कि पर्सन रेस्ट पूरा फुल्ली वो रेस्ट होनी चाहिए, ठीक है। Third, in post absorptive state, यानी कि उनका जो भी डाइजेशन है, जो भी वो खाना वगैरह खाए हैं तो वो डाइजेशन कम्प्लीटली हो जाना चाहिए। खाना खाने के बाद जो टाइम इंटरवल है वो होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो खाना खाए और BMR उनका डिटरमाइन कर रहे हैं हम लोग, नहीं, वहाँ पे टाइम पीरियड होना चाहिए डाइजेशन का।
फोर्थ है नॉट एनी स्ट्रेनस एक्टिविटी, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी नहीं किए हो, वो पर्सन फुल्ली रेस्ट में हो, ठीक है। फिफ्थ है न्यूट्रल टेम्परेचर, जो टेम्परेचर वो न्यूट्रल होनी चाहिए, नहीं ज़्यादा बड़ा होना चाहिए ना ज़्यादा कम होना चाहिए। नॉट इन स्ट्रेस, तो पर्सन जो है वो स्ट्रेसफुल नहीं हो, एकदम पीस माइंडेड हो, उनका काम हो। मेजरमेंट ऑफ BMR, हम लोग BMR को कैसे मेजर करते हैं, ठीक है। BMR usually measured in morning fasting time, तो BMR को जो हम मेजर करते हैं मॉर्निंग टाइम में करते हैं, फास्टिंग टाइम में, ठीक है। The person should be mentally relaxed and comfortable seated, जो पर्सन है वो मेंटली रिलैक्स्ड होनी चाहिए, मतलब कोई भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं होना चाहिए, उन एकदम काम माइंडेड होनी चाहिए और जो कंफर्टेबल सीटेड होने चाहिए, वो जब बैठे हों तो उन्हें कोई कोई भी प्रॉब्लम ना हो। BMR measured by two method, तो BMR को हम लोग जो मेजर करते हैं वो दो मेथड से करते हैं। पहला मेथड है ओपन सर्किट मेथड, जिन्हें हम लोग डॉगलास मेथड भी कहते हैं। सेकंड है close circuit method, Benedict Ruth method भी कहते हैं, ठीक है। तो BMR को हम लोग कितने मेथड से मेजर करते हैं? दो मेथड से करते हैं। पहला open circuit method, open circuit method का अनदर नेम क्या है? डॉगलास मेथड। सेकेंड है क्लोज सर्किट मेथड, जिसका अनदर नेम है बेनेडिक्ट रूथ मेथड, ठीक है। आइए अब हम पढ़ते हैं factors affecting BMR. BMR topic में अगर आपके एग्जाम में BMR से क्वेश्चन आ रहा है तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि factors affecting BMR, कौन-कौन से फैक्टर हैं जो कि अफेक्ट करते हैं BMR का, ठीक है, ये इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहला फैक्टर है एज करता है, BMR को अफेक्ट एज करता है। तो BMR in children is higher than adult, तो BMR जो है चिल्ड्रन का हायर हो जाता है एज कंपेयर टू एडल्ट में, ठीक है। As the person ages the BMR decreases because of the lean body mass decline with age. जिस जिस तरह मतलब कि जैसे जैसे पर्सन का एज बढ़ते जाता है तो BMR डिक्रीज हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि लीन बॉडी मास के कारण, ठीक है। सेकेंड है gender. Gender is higher, sorry BMR is higher in male than in women because of the greater lean muscles mass in the men. तो BMR जो होता है वो मेल में ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू वुमेन में। क्यों होगा ज़्यादा? क्योंकि लीन मसल्स मास के कारण होगा मेन में, ठीक है। थर्ड है body surface area. BMR is directly proportional to the body surface area. तो BMR जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा बॉडी सरफेस एरिया का। Increases in surface area BMR increases. अगर बॉडी सरफेस एरिया इंक्रीज होगा तो BMR भी इंक्रीज होगा।
फोर्थ फैक्टर है climate condition. In colder climate the BMR is higher. तो क्लाइमेट कंडीशन में क्या होगा, जब कोल्डर क्लाइमेट आएगा तो BMR जो होता है हाई हो जाता है। फिफ्थ है physical activity. Athletes and labourers have high BMR as compare to person who led a sedentary life. Physical activity में क्या हो जाएगा, जो भी एथलीट हैं और लेबरर्स हैं उनका हाई BMR होगा। क्यों होगा? क्योंकि उन वो ज़्यादा ही फिजिकली एक्टिविटी में ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, इसलिए होगा as compare to person who led a sedentary life. तो जो पर्सन फिजिकली एक्टिविटी में जो एथलीट हैं, लेबरर्स हैं, उनका हाई BMR होगा एज पर्सन जो कि बहुत शांत, मतलब कि जो फिजिकल एक्टिविटी में उतना इन्वॉल्व नहीं होते हैं उनके अकॉर्डिंग, ठीक है। सिक्स्थ फैक्टर है fever. BMR increased is about 12% with a rises of 1 degree centigrade of a body temperature. तो फीवर के कंडीशन में क्या होता है, BMR इंक्रीज हो जाता है। अगर एक degree, one degree centigrade body temperature हो तो BMR कितना इंक्रीज हो जाता है, 12%, ठीक है। सेवन्थ फैक्टर है हमारा stress. Under severe stress a major trauma BMR increases. तो स्ट्रेस में और मेजर ट्रॉमा के केस में BMR क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। इसलिए हम लोग जब फैक्टर, डिटरमाइन, सॉरी, जब हम लोग डिटरमाइन कर रहे थे BMR को, तो हम लोग ने एक कंडीशन था कि स्ट्रेस नहीं होना चाहिए, person should not be stress, ठीक है। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि BMR इंक्रीज हो जाता है स्ट्रेस के केस में। आइए अब हम लोग पढ़ेंगे normal range of BMR. Normal range कितना होता है BMR का, तो 18.5 टू 24 केजी, ठीक है। नॉर्मल रेंज 18.5 से लेके 24 केजी के बीच में आना आता है BMR का। वहीं अगर बात करें तो मेल का BMR कितना है, 22 cal per KG body weight per day, okay. Female का BMR कितना है, एडल्ट फीमेल का 22 cal per KG body weight per day. वहीं अगर बात करें फीमेल मेल में, एडल्ट मेल में तो 24 cal per KG body weight per day, okay. अब हम लोग पढ़ेंगे significance of BMR, ठीक है। तो BMR is important to calculate the calorific requirement of an individual and planning of diets. तो BMR जो है इम्पॉर्टेंट होता है कैलकुलेट करने के लिए कैलोरिफिक रिक्वायरमेंट और प्लानिंग ऑफ डाइट्स। अगर हम डाइट का प्लानिंग कर रहे हैं तो BMR इम्पॉर्टेंट है। क्यों इम्पॉर्टेंट है? क्योंकि कैलोरिफिक रिक्वायरमेंट कितना होगा, with the help of BMR हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं कैलोरिफिक रिक्वायरमेंट इंडिविजुअल का। सेकेंड सिग्निफिकेंस है असेसमेंट ऑफ थायराइड फंक्शन, ठीक है। थायराइड फंक्शन का असेसमेंट कैसे होता है वो। Third is low normal in starvation, under nutrition, Addison disease. तो BMR जो होता है नॉर्मली लो हो जाता है स्टार्वेशन, अंडर nutrition और एडिसन डिजीज में।
फोर्थ सिग्निफिकेंस है BMR is above normal in fever, diabetes insipidus, leukaemia and polycythaemia. तो BMR जो होता है फीवर के केस में ज़्यादा हो जाता है और डायबिटीज़ इंसिपिडस, लुकेमिया और पॉलीसाइथेमिया के केस में क्या होता है, BMR इंक्रीज हो जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो हम लोग आज के वीडियो में क्या-क्या जाने, हम लोग देखे BMR का डिफिनीशन, ठीक है। उसके बाद हम लोग जाने डिटरमाइन करते वक्त BMR में क्या-क्या चीज़ हम लोग को देखनी चाहिए। उसके बाद हम लोग देखें मेज़रमेंट कैसे करते हैं, किस टाइम में करते हैं, किस कंडीशन में करते हैं, मेथड हम लोग जाने BMR का। उसके बाद कौन सा फैक्टर है अफेक्टिंग BMR करता है वो जाने, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे देख लीजिएगा, factors affecting BMR. उसके बाद हम लोग जाने नॉर्मल रेंज कितना है BMR का, ठीक है। उसके बाद significance of BMR. तो आज के लिए फ्रेंड्स बस इतना ही। आई होप आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Thank you.